हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपको मेरे यूट्यूब चैनल में। आज हम बनाएँगे सॉफ्ट जालीदार khaman Dhokla, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक कटोरी बेसन लिया है। बेसन को हम छान लेंगे। तो यहाँ पर हम एक बड़ा चलनी लेंगे और इसमें हम बेसन को डाल देंगे। डालने के बाद हम इसे चम्मच से हल्का चलाते हुए बेसन को हम छान लेंगे। तो यहाँ पर हमने बेसन को अच्छे से छान लिया है। छानने के बाद इसमें हम डालेंगे दो चम्मच चीनी। यहाँ पर हम छोटे से चम्मच से दो चम्मच चीनी ले लिया है। आधी छोटी चम्मच नमक डालेंगे। आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर। इन सभी को डालने के बाद हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसे थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके बेसन का घोल तैयार कर लेंगे। तो बेसन का हम गाढ़ा घोल तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हमने बेसन का अच्छे से घोल तैयार कर लिया है। अच्छे से तैयार करने के बाद इसमें हम डालेंगे एक चम्मच रिफाइन ऑयल। डाल करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद हम इसे पाँच मिनट के लिए ढक के रख देंगे। तब तक हम यहाँ पर पैन में पानी गर्म कर लेंगे। पैन रख दिया है हमने। पैन में डाल देंगे पानी। पानी डालने के बाद हम इसमें स्टैंड डाल देंगे और उबाल आने तक पानी को गर्म होने देंगे। यहाँ पर जो बेसन का घोल रखे हैं, इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें हम डाल देंगे इनो। तो यहाँ पर हमने इनो का एक पैकेट लिया है, छोटा वाला, और इसे हम काट करके बेसन के घोल में डाल देंगे। डाल करके अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे बेसन के साथ। अच्छे से मिक्स करने के बाद हम बेसन को साइड में रख देंगे। यहाँ पर हमने केक वाला बर्तन लिया है। इसमें हम थोड़ा सा तेल डाल करके चारों तरफ़ फैला लेंगे। तेल को चारों तरफ़ फैलाने के बाद हम जो बेसन का घोल बना के रखे हैं, इसे हम डाल देंगे।
डालने के बाद हम हल्का सा सेट कर लेंगे इस तरह से। सेट करने के बाद हम यहाँ पर पानी चेक करेंगे। तो ये देखिए पानी में उबाल आ गया है। इसमें हम बेसन का जो वेटर है उसे रख देंगे। रखने के बाद हम लो फ्लेम पर ढक करके स्टीम करेंगे। तब तक करेंगे जब तक कि ढोकला तैयार ना हो जाए अच्छे से। तो यहाँ पर हमने 10 मिनट के लिए स्टीम कर लिया है। यहाँ पर चेक करते हैं ढोकला अच्छे से पका है कि नहीं। तो यहाँ पर हम चाकू डाल करके चेक कर लेंगे। तो ये देखिए चाकू में बेसन बिल्कुल भी नहीं चिपका है। हमारा ढोकला अच्छे से तैयार हो गया है। गैस को बंद कर लेंगे, ढोकला को पैन से बाहर निकाल लेंगे। ढोकला ठंडा होने के बाद हम इसे चाकू से चारों तरफ से कट कर लेंगे ताकि ढोकला आसानी से निकल जाए। चारों तरफ से कट करने के बाद हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे। यहाँ पर हमने प्लेट में निकाल लिया है। प्लेट में निकालने के बाद हम इसे चाकू से काट लेंगे। ढोकला को हम चाकू से काटने के बाद ऊपर से तड़का लगाएंगे। तड़का लगाने के लिए हमने यहाँ पर कलछी रख दिया है। कलछी में डालेंगे एक चम्मच तेल, एक छोटी चम्मच सरसों के दाने, एक छोटे चम्मच सफ़ेद तिल, तीन से चार हरी मिर्च। हरी मिर्च को हमने बीच से काट लिया है। हरी मिर्च डालने के बाद डालेंगे कढ़ी पत्ता। कढ़ी पत्ता डालने के बाद दो से तीन चम्मच पानी डालेंगे और एक चम्मच नींबू का रस, एक चम्मच चीनी डालेंगे और आधी छोटी चम्मच नमक डालेंगे। नमक डालने के बाद इन सभी को अच्छे से चम्मच से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद हम गैस को बंद कर लेंगे। गैस को बंद करने के बाद हम इसका तड़का लगा देंगे। तो यहाँ हम ढोकला के ऊपर तड़का को चम्मच से डाल देंगे चारों तरफ। तो ये हमारा जालीदार khaman dhokla बनके तैयार है, एकदम सॉफ्ट रुई की तरह। इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे। तो दोस्तों मेरा ढोकला का रेसिपी आपको कैसा लगा आप ज़रूर बताइएगा, और अच्छा लगे तो लाइक और शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा।